बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छह से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक समकालीन भारत एक से भारत आकार और स्थिति भाग पाँच, छः व कक्षा दस में अंग्रेजी विषय में भोली भाग पाँच, छः, सात, आठ।
हाँ बच्चों, हम पढ़ रहे थे कक्षा नौ की सामाजिक विज्ञान का कौन सा सब्जेक्ट? भूगोल, यानी कि ज्योग्राफी। और इससे संबंधित जो बुक है उसका नाम है समकालीन भारत भाग एक। इसका चैप्टर नंबर वन हमने पढ़ लिया है, जिसका नाम है भारत आकार और स्थिति। हमने चार वीडियोस देखे हैं। पहला वीडियो भारत की स्थिति से जुड़ा हुआ था, दूसरा आकार से, तीसरा भारत की विश्व के संदर्भ में स्थिति और चौथी भारत के पड़ोसी देशों के बारे में हमने वीडियो में जाना। आज बारी आ गई है क्वेश्चंस और आंसर्स की। जी हाँ बच्चों, यदि आपने चारों पार्ट्स को बहुत अच्छे से पढ़ा है तो आज आप बहुत अच्छे से उत्तर दे पाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। ये देखिए, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? बहुत रिलैक्स होके क्वेश्चंस को पढ़ना है। एग्जाम में जब भी कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो घबराना बिल्कुल नहीं होता है। और ये तो पाठ्य पुस्तक के प्रश्न हैं, इसी से हमारी एक्सरसाइज होगी कि कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। तो देखिए बच्चों, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? मैंने आपको जब हम चैप्टर पढ़ रहे थे तब भी बताया था कि कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। चलिए थोड़ा सा रिवाइज करते हैं और मैप के ऊपर देख लेते हैं। ये देखिए बच्चों, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं मानचित्र को। कर्क रेखा, ये देखिए कर्क रेखा की स्थिति है और ये कौन से अक्षांश पर है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर यह रेखा स्थित है। तो देखना स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला राज्य मिजोरम, दूसरा त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। आठवां राज्य कौन सा है? गुजरात। जी हाँ बच्चों, इन आठ राज्यों से ये कर्क रेखा गुजर रही है। अब हमारा प्रश्न क्या है, एक बार फिर से देखेंगे कि कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है। तो हमने क्या देखा कि ये राजस्थान राज्य से भी गुजरती है, छत्तीसगढ़ से भी गुजरती है और त्रिपुरा से भी गुजरती है। तो इसका उत्तर क्या होगा? ख, यानी कि ये उड़ीसा राज्य से नहीं गुजर रही है। ये आप इसको ख अंकित कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं और देखते हैं भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है। यानी ये सवाल भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था और मैंने आपको कई बार समझाया था कि भारत का पश्चिमी और पूर्वी देशांतर कौन सा है। ये देखिए बच्चों, भारत का मानचित्र फिर से यहाँ पर बताया हुआ है, इसे और बड़ा कर लेते हैं। ये आपको देशांतर रेखाएं तो अच्छे से पता हो ही चुकी है। ये देखिए, ये देशांतर रेखा है, ये छियासठ और अड़सठ, यानी हम अड़सठ से स्टार्ट करें। ये देखिए, ये कौन सा देशांतर है? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर। लेकिन ये भारत का कौन सा भाग है? पश्चिमी भाग है। याद रखना है कि ये पश्चिमी भाग है और ये भारत का कौन सा भाग है? पूर्वी भाग है। यानी इसका विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से स्टार्ट होता है और कहाँ समाप्त हो रहा है? सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर पर। और सवाल क्या पूछा गया है आपसे? सवाल क्या है कि भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? ये सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो आपका जो कै वाला ऑप्शन है ये एकदम सही है, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट भारत का पूर्वी देशांतर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं किस देश को छूती है? याद कीजिए तो हमने चार वर्ग समूह बनाए थे और मैंने आपको एक होमवर्क भी दिया था कि आपको नेपाल और भूटान की सीमाओं के भी जो राज्य लगते हैं उनके नाम की एक कैटेगरी बनानी है। उम्मीद करती हूँ कि आपने जरूर किया होगा। बच्चों, अपनी नोटबुक और पेन अपने साथ रखिए और मेरे साथ साथ ही इन क्वेश्चंस को हल करते चलिए। तो देखते हैं इसका उत्तर। फिर से मानचित्र को बड़ा करेंगे हम। ये देखिए, ये रहा आपका मानचित्र। यदि हम चीन की बात करें तो चीन से कौन-कौन से राज्य लगते हैं? देखिए, चीन से लगने वाले, ये यहाँ हम चीन की बात करेंगे। ये देखिए चीन, पहले हम चीन को देखें। जो चीन देश है उसकी सीमाएँ किस किस से लगती है? लद्दाख से, हिमाचल प्रदेश से, यानी इसमें लद्दाख और हिमाचल प्रदेश तो आपको दिखाई नहीं दे रहा, तो हम चीन को अभी से ही एलिमिनेट कर सकते हैं, यानी इसको हम क्रॉस कर सकते हैं कि ये चीन देश तो बिल्कुल नहीं है। अब बढ़ते हैं भूटान की तरफ। हाँ, भूटान, ये रहा आपका भूटान देश। भूटान की सीमाएँ किस किस से लगती है? सिक्किम से। पहला ही राज्य क्या आ गया है? सिक्किम। ये सिक्किम राज्य है, लेकिन यहाँ पर सिक्किम का भी नाम नहीं है। अच्छा, सिक्किम का नाम ये रहा। चलिए अगला नाम देखते हैं, और किससे लगती है? पश्चिम बंगाल से भी लगती है, ये भी हमें दिखाई दे रहा है। तीसरा नाम है बिहार का। तो सिक्किम की सीमा बिहार से और उत्तर प्रदेश से तो देखिए बिल्कुल नहीं लग रही है, यानी कि ये उत्तर भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेपाल की तरफ और देखते हैं कि नेपाल की सीमा किस किस राज्य से लगती है। ये रहा नेपाल देश, ये आपको दिखाई दे रहा है नेपाल देश। इसकी सीमा लग रही है उत्तराखंड से, उत्तर प्रदेश से, बिहार से, पश्चिम बंगाल से और सिक्किम राज्य से। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा गए जो ऑप्शन है वो एकदम सही है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। ग्रीष्मकाल में आप यदि कवरती जाना चाहें तो किस केंद्र शासित क्षेत्र में जाएँगे? मैंने आपको कहा था कि आप 28 राज्यों और 9 केंद्र शासित प्रदेशों की एक सूची बना लीजिए और उनके सामने उनकी राजधानियों को अंकित कीजिए। होपफुली आपने वो जरूर किया होगा, किया है ना? तो आप इसका उत्तर बहुत अच्छे से दे पाएँगे। अब मुझे बताइए कि कवरती क्या है? एक केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है। तो कौन से केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी है बताएँगे आप? अच्छा, पौंडीचेरी। चलिए पहले ऑप्शन पे चलते हैं, पौंडीचेरी। पौंडीचेरी की राजधानी क्या है? पौंडीचेरी ही है। दूसरा नाम आता है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? कवरती। तो आपको आपका उत्तर मिल गया है। ये रहा आपका लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की राजधानी है कवरती। तो आप यदि गर्मियों की छुट्टियों में कवरती जाने, जाएँगे तो आपको उसके लिए कहाँ जाना होगा? लक्षद्वीप समूह। यहाँ पर हम इन दोनों की राजधानियाँ भी देख लेते हैं। हम्म, अंडमान और निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पांचवा क्वेश्चन। मेरे मित्र एक ऐसे देश के निवासी हैं जिस देश की सीमा भारत के साथ में नहीं लगती है। देखिए ध्यान देने वाली बात है, जिस देश की सीमा भारत से नहीं लगती है। अब आप बताइए कि वह कौन सा देश है, याद कीजिए। चलिए मानचित्र को फिर से थोड़ा सा जूम पे ले लेते हैं। ये देखिए, भारत के यदि हम पश्चिम में बात करेंगे तो कौन से देश है? पाकिस्तान है और ये अफ़गानिस्तान है। उत्तर में बात करेंगे तो चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार पूर्वोत्तर में और बांग्लादेश है। यानी कि कौन सा देश हमारी सीमा को नहीं छू रहा है? वो है तजाकिस्तान। तो इसका उत्तर क्या होगा? खैर, क्योंकि भूटान भी हमारे देश से लगा हुआ है, बांग्लादेश की सीमाएँ भी हमारे देश की सीमाओं को स्पर्श करती है और नेपाल की सीमाएँ भी हमारे देश की सीमा को स्पर्श करती है। तो इसका उत्तर आप अंकित कर लेंगे। खैर, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए बच्चों, अब तक आपने वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखे, अब हम पढ़ेंगे दो लाइनों के उत्तर, जिसका उत्तर आपको संक्षेप में देना होता है। क्वेश्चन पढ़ते हैं। अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह के नाम बताइए। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपने कई बार इसको वीडियो में देखा है। और दक्षिण में कौन सा द्वीपीय देश है जो हमारे पड़ोसी देश है? यानी कि इस क्वेश्चन को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, दो भागों में। तो अलग-अलग करके देखते हैं। पहले इसका उत्तर ढूंढते हैं। याद आया आपको कुछ? अरब सागर में कौन सा द्वीप समूह है? लक्षद्वीप। हाँ बच्चों, लक्षद्वीप। और बंगाल की खाड़ी में कौन सा द्वीप समूह है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अब अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं जो कि इसका अगला भाग है। दक्षिण में कौन से द्वीपीय देश हमारे पड़ोसी देश हैं? मैंने आपको भाग चार में बताया था कि हमारे पड़ोसी देश तो है वो, लेकिन हमारी सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पड़ोसी देश कहलाते हैं। और उनमें से पहला नाम आता है श्रीलंका का और दूसरा नाम आता है मालदीव का। मालदीव किसके दक्षिण में स्थित है? लक्षद्वीप के। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये तो बहुत ही आसान सवाल है। उन देशों के नाम बताइए जो क्षेत्रफल में भारत से बड़े हैं। है ना आसान सवाल, है ना? भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सातवां बड़ा देश है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि भारत से बड़े छह देश हैं। चलिए उनके नाम देखते हैं। वैसे आपको याद भी होना चाहिए। सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस। दूसरा नाम आता है कनाडा, कनाडा भी बोलते हैं। तीसरा संयुक्त राज्य अमेरिका, चौथा है चीन, पांचवा है ब्राजील और छठा है ऑस्ट्रेलिया। और इसके बाद में सातवें नंबर पे जो नाम आता है वो किसका है? आपके देश का, भारत का। तो भारत से बड़े कितने देश हुए? छह। और आप इसको अपनी नोटबुक में भी नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। हमारे उत्तरी पश्चिमी, उत्तरी तथा पूर्वी पड़ोसी देशों के नाम बताइए। बच्चों ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक बार मानचित्र को हम फिर से जूम पे ले लेते हैं। ये देखिए, उत्तरी पश्चिमी, यानी कि ये क्षेत्र कौन सा कहलाया? उत्तरी पश्चिमी।
ये उत्तरी पश्चिमी है, यह उत्तरी है और यह पूर्वी पड़ोसी देश है। यहाँ पर उत्तरी लिखना हम भूल गए हैं, तो आप अभी हम इसको लिख लेंगे। चलिए उत्तरी पश्चिमी देशों की बात करते हैं। तो पहला नाम आएगा पाकिस्तान का और दूसरा नाम आएगा अफगानिस्तान का। उत्तरी देशों की बात कर लेते हैं तो क्या-क्या नाम आएंगे इसमें? एक तो नाम आ जाएगा चीन का, दूसरा नाम आ जाएगा नेपाल का, आप इसे लिख लीजिए, और तीसरा नाम आ जाएगा भूटान का। भूटान, ये देखिए भूटान। तो ये उत्तरी सीमावर्ती वाले देश हो गए। अब हम पूर्वी देशों की बात करें तो किस किस के नाम आएंगे? म्यांमार और बांग्लादेश। ये देखिए ये म्यांमार है और ये बांग्लादेश है। तो ये भी बहुत आसान प्रश्न है जिसका उत्तर आप आसानी से दे सकते हो। आगे बढ़ते हैं बच्चों, भारत में किन किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है उनके नाम बताइए। अभी अभी हमने ये प्रश्न देखा था, अभी हमने ऐसा प्रश्न पढ़ा था वस्तुनिष्ठों में कि कर्क रेखा कौन से राज्य से नहीं गुजरती है। तो ये रिपीट क्वेश्चन ही समझिए और इसका उत्तर बहुत आसान है। पहला नाम आता है गुजरात का, दूसरा नाम आता है राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये आठ राज्य हैं और आप इसे अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देखते हैं। ये लघुत्तरात्मक प्रश्न है, इसका उत्तर हमें थोड़ा सा और विस्तार से देना होता है। पढ़ते हैं क्वेश्चन को। सूर्योदय यानी कि सूरज जब उगता है उसे हम क्या बोलते हैं? सूर्योदय। सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में और गुजरात के पश्चिमी भाग की अपेक्षा दो घंटे पहले क्यों होता है, जबकि दोनों राज्यों में घड़ी एक ही समय दर्शाती है? हाँ बच्चों, ये है वीडियो नंबर दो का सवाल है। मैंने वहां पर भी आपको बहुत अच्छे से समझाया था। यदि आपने उस वीडियो को बहुत अच्छे से पढ़ा है तो ये क्वेश्चन का उत्तर भी आपको आ जाएगा। चलिए करने की प्रयास करते हैं इसको। ये देखिए बच्चों, ये क्या है? भारत का मानचित्र। और हम इसमें अभी अभी हमने पढ़ा कि ये भारत का पश्चिमी भाग और ये भारत का पूर्वी भाग। ये कौन सा देशांतर है? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर और ये है सत्तानवे डिग्री पूर्वी सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। बच्चों, ये अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र है और ये गुजरात का क्षेत्र है। अरुणाचल प्रदेश में सूर्य दो घंटे पहले उग जाता है गुजरात की अपेक्षा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये और अधिक पूर्व में स्थित है। हमने देखा था ना, ग्रीनविच मीन टाइम से जैसे जैसे आप पूर्वी देशांतर की तरफ आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे टाइम आगे बढ़ता रहेगा, है ना। तो सूर्य का जो उदय हो रहा है वो अरुणाचल प्रदेश में पहले होता है और गुजरात में दो घंटे बाद में होता है। यानी अच्छा, ये बात बताइए कि इन दोनों के बीच में कितने डिग्री का अंतर है? तीस डिग्री का अंतर है। अड़सठ डिग्री से सत्तानवे डिग्री तक जब आप काउंट करते हैं तो कितने डिग्री का अंतर आ जाता है? तीस डिग्री का अंतर आ जाता है। और आपको पता है कि एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं? चार मिनट होते हैं। तो इसी प्रकार पंद्रह डिग्री में साठ मिनट होंगे, यानी कि एक घंटा। और तीस डिग्री में कितने मिनट घंटे हो जाएंगे? दो घंटे हो जाएंगे। यानी कि यहाँ पर यदि पांच बजे सूर्योदय होता है तो यहाँ पर कितनी बजे होगा? सात बजे। लेकिन इसे हम स्थानीय समय कहते हैं और हमें तो कौन सा समय अपनाना है? एक स्टैंडर्ड टाइम, जिससे कि पूरे भारत की घड़ियां प्रशासनिक सुविधा के लिए एक ही घड़ी से चल सके। तो हमने क्या किया कि ना तो अरुणाचल प्रदेश की समय रेखा को माना और ना ही गुजरात की। हमने साढ़े बयासी डिग्री, ये देखिए ये कौन सी रेखा है? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को हमने भारत की मानक यामोत्तर रेखा माना और उसी से हम पूरे भारत की घड़ियों को आगे चलाते हैं। देखिए इसका उत्तर एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। भारत का देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर है, यानी कि ये, और सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट ये वाला देशांतर है। इनका अंतर लगभग कितने डिग्री का है? तीस डिग्री का है। अभी अभी मैंने आपको बताया। बच्चों इसे नोटबुक में नोट भी करते रहिए, है ना। देशांतर का प्रभाव किस पर पड़ता है? समय पर पड़ता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर, यह पक्ष नहीं है, ये अक्ष है। अक्ष पर एक पूरा घूर्णन करने में अर्थात 360 डिग्री पार करने में कितने घंटे का समय लेती है? 24 घंटे का समय लेती है। आपको पता है कि कुल कितनी देशांतर है? 360 देशांतर है। और पूरी पृथ्वी जब अपना घूर्णन करती है तो पूरे 24 घंटे का समय लेती है। इस प्रकार से उसे एक डिग्री पार करने में कितने मिनट लगेंगे? चार मिनट लगेंगे। और हमारे भारत का जो देशांतरीय विस्तार है वो कितना है? 30 डिग्री, यानी कि गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के जो बीच का देशांतरीय विस्तार है वो 30 डिग्री में विस्तृत है। तो भारत में दो घंटे का अंतर आ जाएगा।
पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ये तो आपने बचपन से ही पढ़ लिया होगा। और इसीलिए अरुणाचल प्रदेश में जो सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्व देशांतर है, वहाँ पर सूर्य पहले दिखाई देता है। ऑलमोस्ट गुजरात से दो घंटे पहले ही वहाँ पर सूर्योदय हो जाता है, जबकि गुजरात जो कि कौन से देशांतर पर स्थित है? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर पर स्थित है, वहाँ पर सूर्य दो घंटे बाद दिखाई देता है। अब दोनों राज्यों में घड़ियाँ एक ही समय बताती है, क्यों? बताया था मैंने आपको, क्योंकि हमने साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को भारत की मानक यामोत्तर रेखा मान लिया है। आपको उत्तर ज़रूर समझ में आया होगा, और यदि कोई डाउट है तो फिर से वीडियो को रिवाइंड कर लीजिए और देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं छठा प्रश्न। हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति में इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ है? देखिए बच्चों, फिर से वही सवाल हिंद महासागर का। हमने चौथे वीडियो में पढ़ा था कि हिंद महासागर की जो केंद्रीय स्थिति में भारत देश स्थित है, ये हिंद महासागर और हिंद महासागर का नाम किस देश के ऊपर रखा गया? हिंदुस्तान के नाम पर रखा गया। देखिए बच्चों, हिंद महासागर के कारण वाणिज्य और व्यापार दोनों ही मामलों में हमें बहुत लाभ हुआ है। भारत का जो दक्षिण का पठार है, उसका जो पश्चिमी भाग है, उससे, उसे यूरोप और अफ्रीकी देशों से, मध्य पूर्व के देशों से व्यापार करना आसान हुआ और जो पूर्वी भाग है उसे पूर्वी एशियाई देशों से हमारा मार्ग आसान हुआ। ये देखिए, यहाँ पर आप इसे लिख भी सकते हो। और जो वायु मार्ग थे और जहाज़ मार्ग थे, वो सब कहाँ से होकर गुजरते थे? हिंदुस्तान के निकट से। इसीलिए हमें इसकी केंद्रीय स्थिति का भरपूर लाभ हुआ है। अब आप इसे नोट कर लीजिए। हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति के कारण वाणिज्य एवं व्यापार के मार्ग में अनुकूल स्थिति है। पूर्व एवं पश्चिम को जोड़ने वाले समुद्री मार्ग और वायु मार्ग हिंद महासागर एवं भारतीय उपमहाद्वीप से होकर ही गुजरते हैं। अब दूसरा पॉइंट है, हिंद महासागर में अपनी केंद्रीय स्थिति के कारण भारत पश्चिम एशिया, अफ्रीका, यूरोप और पूर्वी एशिया के देशों और ऑस्ट्रेलिया के साथ भी निकटतम व्यापारिक और सांस्कृतिक संबंध बनाए हुए हैं। तो बच्चों, ये तो थे आज के वस्तुनिष्ठ, अति लघुत्तरात्मक और लघुत्तरात्मक प्रश्न। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको सभी प्रश्नों के उत्तर ज़रूर समझ में आए होंगे। आप इसे नोट भी कर लीजिएगा। देखिए बच्चों, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह कौन से हैं? आपको ये अवश्य याद हो गया होगा। चलिए थोड़ा सा मानचित्र बड़ा करते हैं और आप अपने मानचित्र में साथ साथ भरते रहिए। अभी बताइए कि अरब सागर में कौन सा द्वीप समूह है?
अरब सागर में जो द्वीप समूह है वो लक्षद्वीप है और बंगाल की खाड़ी में जो द्वीप समूह है वो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। उम्मीद करती हूँ कि आप भी अपने मानचित्र में इसे साथ साथ भर रहे होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि भारतीय उपमहाद्वीप किन देशों से मिलकर बना है। देखिए, भारत की जो स्थिति है वो बहुत ही यूनिक है और उसके जो पड़ोसी देश हैं उसके सहित उसे भारतीय उपमहाद्वीप भी कहते हैं। यानी कि ये बहुत बड़ा महाद्वीप तो नहीं है, लेकिन महाद्वीप के जैसा दिखता है, जो इसकी आकृति है वो थोड़ी सी यूनिक है, इसीलिए इसके पड़ोसी देशों के साथ में मिलाकर इसको भारतीय उपमहाद्वीप कहते हैं। तो देखते हैं वो कौन-कौन से देश हैं जो भारतीय उपमहाद्वीप का निर्माण करते हैं। इसमें जो सबसे पहला नाम आता है वो है पाकिस्तान। ये रहा आपका पाकिस्तान। अफगानिस्तान भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा नहीं है, याद रखने वाली बात है। चीन भी भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा नहीं है। इसके बाद में नाम आता है नेपाल का, ये देखिए नेपाल, ये भूटान, यहाँ पर अंकित कर लीजिए। बांग्लादेश, ये रहा बांग्लादेश। और उसके बाद में भारत, भारत तो है ही, भारत तो भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा है ही। और फिर नाम आता है श्रीलंका का। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो भारतीय उपमहाद्वीप में भारत के पड़ोसी देश भी शामिल हैं। फटाफट से इसे नोट कर लीजिए। देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, कर्क रेखा कौन-कौन से राज्यों से गुजरती है? देखिए बच्चों, ये प्रश्न घुमा फिरा के तीसरी बार आ गया है। इसका अर्थ आपको समझ आना चाहिए कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे आपको बहुत अच्छे से करना है। मानचित्र को थोड़ा सा जूम करके फिर से एक बार इसकी स्थिति को देखते हैं। ये देखिए, ये कर्क रेखा कौन से अक्षांश पर स्थित है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। ये कितने राज्यों से गुजरती है? आठ राज्यों से गुजरती है। चलिए एक बार फिर से इस रेखा का अंकन कर लेते हैं। मिजोरम होते हुए त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, Rajasthan और गुजरात, ये आठ राज्य हैं जहां से कर्क रेखा गुजरती है। आप अपने मानचित्र में इसे अंकित कर लीजिए। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय मुख्य भूभाग का जो दक्षिणी शीर्ष बिंदु है वो कौन सा है। अब यहाँ पर आपको अंतर करना पड़ेगा कि भारत का मुख्य भूभाग कौन सा है। देखिए बच्चों, ये भारत का मुख्य भूभाग है। ये जो आपको मैंने अभी अभी आपको ये अंकित की है रेड लाइन से, ये भारत का मुख्य भूभाग है। लेकिन जो भारतीय संघ है वो तो कहाँ तक विस्तृत है? लक्षद्वीप में भी है और अंडमान निकोबार द्वीप में भी है। और यहाँ पर हम जो सवाल पूछ रहे हैं वो क्या है? भारतीय भू, मुख्य भूभाग का दक्षिणी भाग, यानी भारतीय मुख्य भूभाग यहाँ से यहाँ तक है और इसका दक्षिणी भाग हमें देखना है, तो कौन सा है? कन्याकुमारी। आप यहाँ पर कन्याकुमारी अंकित कर लीजिए। ये जो तमिलनाडु का अंतिम छोर है ये कन्याकुमारी है।
यहाँ पर एक सवाल आपसे और भी पूछ सकते हैं एग्ज़ाम में कि भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो आप क्या बोलेंगे? इंदिरा पॉइंट। लेकिन वो भारत की मुख्य भूमि में नहीं है, बल्कि अंडमान और निकोबार के ग्रेट निकोबार में है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पांचवा प्रश्न, भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश कौन सा है? बच्चों, ये भी मैंने आपको कई बार बताया है, एक बार फिर से देख लेते हैं। ये देखिए बच्चों, ये भारत का अक्षांशीय विस्तार इस बिंदु से शुरू होता है, इसे हम बोलते हैं आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश, और ये कहाँ समाप्त होता है? सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश पर ये समाप्त होता है। यानी जो दक्षिणी बिंदु है भारत का वो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से शुरू होता है, और भारत का जो सबसे उत्तरी अक्षांश है उत्तर में वो है सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। तो इसे आप कहाँ अंकित करेंगे? इस स्थान पे, बिल्कुल भारत के टॉप पे। और इसका उत्तर क्या होगा? सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न पर, अंशों में भारत के मुख्य भूभाग का दक्षिणी अक्षांश। ये अभी अभी हमने जो प्रश्न देखा था उसी का अगला पार्ट है। अभी हमने सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश पढ़ा था, यहाँ पर जो सबसे उत्तरी भाग था, उसी प्रकार ये जो दक्षिणी भाग है वो क्या है? आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश। तो इसे नोट कर लीजिए अपनी मानचित्र के अंदर। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सातवां प्रश्न, भारत का सबसे पूर्वी और पश्चिमी देशांतर। ये भी हमने कई बार किया है। भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा होगा? ये होगा। और भारत का सबसे पश्चिमी देशांतर ये होगा। अब इनके देशांतरों के अंश बताइए मुझे। ये अंश कौन सा है? अड़सठ डिग्री सात मिनट, यानी जो पश्चिम में है वो क्या है? अड़सठ डिग्री सात मिनट, और जो पूर्व में है वो है सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न पर, सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है कौन सा है? जी हाँ बच्चों, गुजरात राज्य। ये देखिए, गुजरात राज्य की जो सीमा, जो तटीय सीमा है वो भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। आगे बढ़ते हैं नवे प्रश्न पर, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल संधि कौन सी है? हमने भाग चार में जो वीडियो बनाया था उसमें भी ये मैंने आपको बताया कि भारत और श्रीलंका को जो अलग करने वाली जल संधि है उसका नाम है पाक जल संधि। ये देखिए, इस स्थान से भारत और श्रीलंका अलग होते हैं और उसका नाम है पाक जल संधि। इसे आप अपने मानचित्र में अंकित कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, भारत के केंद्र शासित क्षेत्र आपको मानचित्र में अंकित करने हैं। बच्चों एक बार फिर से मानचित्र को जूम करेंगे और देखेंगे कि कौन-कौन से केंद्र शासित प्रदेश कहां-कहां स्थित है। इस समय भारत में नौ केंद्र शासित प्रदेश है। ये देखिए, लद्दाख, ये लद्दाख भी केंद्र शासित प्रदेश है, ये जम्मू कश्मीर, ये चंडीगढ़ और ये दिल्ली। तो चार तो यहाँ पर हो गए। अब बढ़ते हैं, ये देखिए दमन और दीव, ये दादर और नागर हवेली, ये आपका लक्षद्वीप, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सातवां नंबर हो चुका है। आठवें नंबर पर आता है आपका पुदुचेरी, ये रहा पुदुचेरी, और नौवें नंबर पर आता है आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। आप इसे अपनी मानचित्र में अंकित कर लेंगे। देखिए, पहला नाम मैंने बताया आपको जम्मू कश्मीर, लद्दाख, फिर आता है चंडीगढ़, दिल्ली, दमन और दीव, दादर और नागर हवेली, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और पौंडीचेरी। पौंडीचेरी को पुदुचेरी भी कहते हैं। तो ये नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं और इनकी राजधानियों के नाम भी आपको याद करने हैं और इनको मानचित्र में अंकित भी करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आपको इससे जुड़े हुए सारे प्रश्न समझ में आ गए होंगे। यदि कोई डाउट है तो वीडियो को फिर से रिवाइंड कर लीजिए या ज़रूरत हो तो आप वीडियो को पॉज करके देखिए। इसी उम्मीद के साथ कि आपको बहुत अच्छे से सारे प्रश्न उत्तर समझ में आए, आया होगा। हम मिलेंगे अगले वीडियो में चैप्टर नंबर टू के साथ। Thank you.
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा दस में अंग्रेजी विषय में भोली भाग पाँच, छः, सात, आठ।
बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कहानी भोली और अब तक की कहानी में हमने ये जान लिया है कि भोली पहुँच चुकी है स्कूल। उसके स्कूल की पढ़ाई की शुरुआत होने से पहले ही क्या हुआ, वो जब टीचर ने उससे नाम पूछा तो वो हकलाने लगी और सब बच्चे उसका मजाक उड़ाने लगे और इस कारण से भोली पूरे दिन स्कूल में कोने में खड़ी होके बैठ के रोती रही। पर जब सब बच्चे चले गए तो टीचर ने फिर नाम पूछा, पर भोली फिर हकलाई। तो क्या हुआ, टीचर ने उसका मजाक नहीं उड़ाया, उसके ऊपर हँसी नहीं, बल्कि उसका और प्रोत्साहन बढ़ाया। और ये सब देखते हुए भोली ने फिर कोशिश की अपना नाम बोलने की। जब भोली ने अपना नाम बोल दिया तब टीचर क्या बोली, उसने ये बोला कि तुम अपने दिल से बस डर निकाल दो। अगर तुमने अपने दिल से डर निकाल दिया तो तुम बाकी सब लोगों की तरह जैसे बाकी सब बोलते हैं बिल्कुल वैसे ही बोल पाओगी। तो चलो बच्चों आगे जानते हैं कि कहानी में क्या हुआ। चलो करते शुरू। Bholi looked up as if to ask, really? Bholi ने इस तरह से अपनी नज़र उठाई जैसे कि वो पूछ रही हो, क्या सच में? Yes yes, it will be very easy, you just come to school every day, will you come? तो टीचर ने क्या बोला, हाँ हाँ ये बहुत आसान है, बस तुम रोज स्कूल आओ, क्या तुम आओगी? भोली नॉडेड। भोली ने क्या किया, अपना सर हाँ में हिलाया। नॉड करना मतलब सम्मति में सर हिलाना।
No, say it aloud. तो टीचर क्या बोली? भोली ने तो बस चुपचाप सर हिला दिया हामी में, हामी भरते हुए, पर टीचर क्या बोली? नहीं, जोर से बोलो। ये ये yes. And Bholi herself was astonished that she had been able to say it. और वो अभी भी हकला रही थी, लेकिन भोली को खुद भी क्या हो रहा था? खुद भी अचंभा हो रहा था। एस्टोनिश्ड मतलब अचंभित हो जाना। उसको खुद भी अचंभा हो रहा था कि वो ये बात बोल पाई, वो शब्द बोल पाई। Didn't I tell you? Now take this book. तो टीचर ने क्या बोला कि क्या मैंने तुम्हें कहा नहीं था? चलो अब ये किताब ले जाओ। The book was full of nice pictures and the pictures were in colour. क्या हुआ? उस किताब के अंदर बहुत सारी तस्वीरें थी और वो सभी तस्वीरें कैसी थी? रंगों से बनी हुई थी। Dog, cat, goat, horse, parrot, tiger and a cow, just like Lakshmi, and with every picture was a word in a big black letter. तो क्या था उस किताब में बच्चों? बहुत सारे जानवर, जानवरों की तस्वीरें बनी हुई थी। कौन-कौन से जानवर थे? डॉग, कैट, गोट, हॉर्स, ये सारे जो जानवर थे उनकी तस्वीरें बनी हुई थी। और हर तस्वीर के साथ में एक कुछ शब्द लिखा हुआ था, और वो शब्द किस में लिखा हुआ था? काले रंग के अक्षरों में। In one month you will be able to read this book. तो टीचर क्या बोली कि एक महीने में तुम ये किताब पढ़ने लगोगी। Then I will give you a bigger book, then a still bigger one. और जब तुम ये किताब पढ़ लोगी तब मैं तुम्हें एक इससे बड़ी किताब दूंगी और उसके बाद उससे भी बड़ी। In time you will be more learned than anyone else in the village. और एक समय वो भी आएगा जब तुम इस गांव में सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी होगी। No one will ever be able to laugh at you. कोई भी तुम्हारा मजाक नहीं उड़ा पाएगा। People will listen to you with respect and you will be able to speak without slightest stammer. लोग क्या करेंगे? तुम्हारी बातें सुनेंगे इज्जत के साथ में, और तुम बिना किसी, अ, हकलाहट के तुम अपनी बात बोल पाओगी। स्लाइटेस्ट मतलब ज़रा भी, थोड़ा भी, है ना। और स्टैमर का मतलब तो हम जानते ही हैं। स्टैमर का मतलब क्या था? हकलाना, है ना। तो बिना किसी हकलाहट के या थोड़े से बिन, अ, बिना हल्के से हकलाहट के भी तुम क्या करोगी? अपनी बात अच्छे से साफ तरीके से बोल पाओगी और लोग तुम्हारी बात सुनेंगे। Understand? Now go home and come back early morning. तो क्या बोली टीचर कि समझ आया, चलो अब घर जाओ और कल सुबह जल्दी आना। Bholi felt as if suddenly all the bells in the on the in the village temple were ringing and the trees in front of the schoolhouse had blossomed into big red flowers. तो भोली को जब उसने ये बातें सुनी अपनी टीचर की तो उसको अचानक से क्या लगा? सडनली मतलब अचानक से उसको क्या लगा कि जो गांव का जो मंदिर है उस मंदिर में क्या हो रहा है, सारी घंटियां बज रही हैं और जो स्कूल के आगे जो स्कूल के आगे जो पेड़ है वहाँ पे क्या हुआ है बच्चों, लाल रंग के बड़े बड़े फूल खिलने लगे हैं। ब्लॉसम्ड मतलब खिलने लगे हैं। Her heart was throbbing with a new hope and a new life. और अब उसका जो दिल था वो क्या कर रहा था, धड़क रहा था, थ्रॉबिंग कर रहा था। दिल तो पहले भी धड़क रहा था, लेकिन अब उसका दिल इस तरीके से धड़क रहा था जैसे उसे एक नई उम्मीद मिल गई हो अपनी नई जिंदगी की। Thus the year passed, और इसी तरीके से साल बीतते गए। The village became a small town. The little primary school became a high school. तो क्या हुआ था, वो जो गांव था अब एक क्या बन चुका था, एक छोटा सा टाउन बन चुका था। और वो जो छोटा सा पहले स्कूल था ना, प्राइमरी स्कूल, अब वो कैसा बन चुका था, एक हाई स्कूल बन चुका था। There were now a cinema under a tin shed. तो एक टिन के पतरे के नीचे एक सिनेमा भी आ चुकी थी। And a cotton ginning machine. तो बच्चों गिनिंग क्या होता है, गिनिंग का मतलब होता है ओटना। तो रुई ओटने की एक मिल भी आ चुकी थी। One night after dinner Ramlal said to his wife, एक रात को रामलाल ने अपनी पत्नी से बोला, Then shall I accept Bishambar's proposal? तो क्या फिर मैं बिशंबर का प्रस्ताव स्वीकार कर लूं? प्रपोजल, प्रपोजल का मतलब होता है प्रस्ताव। Yes, certainly, his wife said. Bholi will be lucky to get such a well to do bridegroom. तो उसकी बात सुन के, रामलाल की बात सुन के उसकी पत्नी क्या बोली, हाँ बिल्कुल, भोली किस्मत वाली होगी अगर उसको इतना अच्छा दूल्हा मिल सके तो। ब्राइड ग्रूम याद है ना, मैंने आप लोग को पहले क्या बताया था, ब्राइड ग्रूम का मतलब क्या होता है, दूल्हा। A big shop, a house of his own, and I hear several thousands in the bank. तो रामलाल की पत्नी ने और क्या बताया बिशंबर के बारे में? उसने ये बताया कि बिशंबर के पास क्या है, एक बड़ी सी दुकान है, फिर एक अपना खुद का घर है, और यहाँ तक कि बिशंबर के बैंक अकाउंट में कई हजार रुपए भी हैं। Moreover, he is not asking for any dowry. और यहाँ तक कि वो दहेज की मांग भी नहीं कर रहा है। डाउरी, डाउरी मतलब दहेज, वो दहेज भी नहीं मांग रहा है।
That's right, but he is not as young, you know, almost the same age as I am, and he also limps. तो रामलाल ने अपनी पत्नी की बात सुन के बोला कि बात तो तुम्हारी सही है, लेकिन तुम्हें पता है ना कि वो जवान नहीं है, उसकी उम्र बिल्कुल मेरी उम्र जितनी ही है, और यहाँ तक कि वो लंगड़ाता भी है। लिम्प करना, लिम्प करना मतलब लंगड़ाना। Moreover, the children from his first wife are quite grown up. और यहाँ तक कि उसकी पहली पत्नी से जो बच्चे हैं वो भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं। So what does it matter? His wife replied. 45 or 50, it is no great age for a man. तो उसकी पत्नी क्या बोली, तो क्या फ़र्क पड़ता है चाहे 45 की उम्र हो या 50 की, आदमी क्या होता है उसके लिए उम्र की कोई वैल्यू नहीं होती, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आदमी की उम्र कितनी है। We are lucky that he is from another village and does not know about her pock marks and her lack of sense. और क्या बोली उसकी पत्नी, ये बोली कि हम किस्मत वाले हैं कि बिशंबर दूसरे गांव से है। क्यों किस्मत वाले हैं बच्चों? इसलिए क्योंकि बिशंबर को नहीं पता कि भोली के चेहरे पे क्या है, चेचक के निशान, और यहाँ तक कि भोली में क्या है, समझ की कमी। ये जो आप देख रहे हैं लैक ऑफ सेंस, इसका मतलब होता है समझ की कमी। If you don't accept this proposal, she may remain unmarried all her life. और अगर हमने इस प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं किया, प्रपोजल का मतलब अभी अभी मैंने आप लोग को बताया था, याद है ना, प्रपोजल का मतलब होता है प्रस्ताव। तो अगर हमने इस प्रस्ताव को एक्सेप्ट नहीं किया, स्वीकार नहीं किया, तो हो सकता है कि भोली की कभी शादी ही ना हो। Yes, but I wonder what Bholi will say. पर अभी भी रामलाल को क्या थी, भोली की चिंता थी, तो वो अभी भी भोली के बारे में सोचते हुए बोले कि बात सही है, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि भोली इस बारे में क्या कहेगी। What will that witless one say? She is like a dumb cow. तो पत्नी ने क्या बोला, भोली की जो मम्मी है उन्होंने क्या बोला कि वो बुद्धिहीन क्या बोलेगी, विटलेस यानी कि बुद्धिहीन, वो बुद्धिहीन क्या बोलेगी, वो तो बिल्कुल कैसी है, एक डम्ब काउ जैसी। डम्ब काउ, डम्ब का मतलब होता है मूक, है ना, तो वो तो कैसी है भोली, बिल्कुल एक मूक गाय जैसी है, बहुत ही ज़्यादा सीधी है, बहुत ही ज़्यादा सरल है। Maybe you are right, muttered Ramlal. Mutter करना मतलब होता है बच्चों, मटर का मतलब होता है धीरे धीरे बोलना। बिल्कुल हम जब धीमी आवाज़ में कुछ बात करते हैं उसको बोलते हैं मटर करना। तो रामलाल ने धीरे धीरे बोलते हुए क्या बोला कि शायद तुम सही कह रही हो। In the other corner of the courtyard, Bholi lay awake on her cot, listening to her parents' whispered conversation.
लेकिन वो जो प्रांगण था, वो जो आंगन था, यानी कि क्या था, कोर्टयार्ड था, वहाँ पे एक कोने में भोली क्या कर रही थी, उसको ये सारे बातें जो थी, जो उसके माता पिता के बीच में हो रही थी, वो सब कुछ सुनाई दे रही थी, वो सब कुछ सुन रही थी जो उसके माता पिता उसकी शादी के बारे में बात कर रहे थे। विस्पर्ड कॉन्वर्जेशन, देखो कॉन्वर्जेशन का मतलब होता है बातचीत करना, है ना, या परामर्श करना, विचार विमर्श करना। और विस्पर्ड कॉन्वर्जेशन मतलब फुसफुसाते हुए जो हम धीरे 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 बातचीत करते हैं ना, विचार विमर्श करते हैं, वो। तो ये सारी जो बातें चल रही थी वो सब भोली चुपचाप सुन रही थी। Bishambar Nath was a well to do grocer. जो बिशंबर नाथ था, यानी कि जो भोली का होने वाला पति था, वो क्या करता था? वो एक ग्रोसर था। ग्रोसर मतलब वो एक पंसारी था। He came with a big party of friends and relations with him for the wedding. और शादी के लिए वो किसके साथ में आया था? एक बहुत बड़े जुलूस के साथ में आया था। और उस जुलूस में कौन-कौन थे बच्चों? उस बारात में कौन-कौन थे? उसके दोस्त थे, उसके सारे रिश्तेदार थे। इतने सारे लोगों के साथ वो शादी करने के लिए आया था भोली के साथ। A brass band playing a popular tune from an Indian film headed the procession. Procession होता है बारात। जो बारात चलती है उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? प्रोसेशन। तो उस बारात की अगुवाई कौन कर रहा था? एक बैंड। और वो बैंड क्या कर रहा था? एक बहुत ही ज़्यादा फेमस, एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हिंदी गाने की धुन बजा रहा था। With the bridegroom riding a decorated horse. और जो दूल्हा है, याद करो ग्रूम, जो दूल्हा है वो कहाँ पे बैठा हुआ था? एक सजे धजे घोड़े पर, डेकोरेटेड हॉर्स, एक सजा धजा घोड़ा। Ramlal was overjoyed to see such pomp and splendour. तो बच्चों पॉम्प और स्प्लेंडर का मतलब क्या होता है? देखो पॉम्प होता है ठाट बाट और स्प्लेंडर होती है धूमधाम। तो ये जो रामलाल था, भोली के जो पिता थे, वो इस ठाट बाट और धूमधाम को देखकर क्या हो रहे थे? खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। ओवरजॉयड होना मतलब वो अत्यधिक खुश थे। He had never dreamt that his fourth daughter would have such a grand wedding. उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उनकी जो चौथी बेटी है उसकी इतनी शानदार शादी होगी। Bholi's elder sister who had come for the occasion were envious of her luck. जो भोली की जो बड़ी बहनें थी, जो कि भोली की शादी के लिए आई थी, उनको क्या हो रही थी? भोली की किस्मत से जलन हो रही थी, ईर्ष्या हो रही थी। एनवियस होना मतलब किसी से ईर्ष्या करना, है ना। तो यही कैसा महसूस हो रहा था भोली की बहनों को भोली के लिए। When the auspicious moment came, the priest said, bring the bride. जब शुभ मुहूर्त आया, ऑस्पिशियस मोमेंट, इसका मतलब क्या होता है? शुभ मुहूर्त। जब शुभ मुहूर्त आया तो पंडित जी बोले कि दुल्हन को लेके आओ।
Bholi, clad in a red silken bridal dress, was led to the bride's place near the sacred fire. तो भोली को जिसने लाल रंग की दुल्हन की पोशाक पहनी हुई थी, रेड सिल्कन ब्राइडल ड्रेस, एक लाल रंग की सिल्क की रेशम की जो पोशाक होती है दुल्हन की, उसने वो पहनी हुई थी और उसको उसकी जगह पर लेके आया गया। और कहाँ थी वो जगह? उस हवन की अग्नि के आगे। Garland the bride, one of his friends prompted Bishambar Nath. तो बिशंबर नाथ जो भोली का होने वाला पति है ना, उसको उसके दोस्तों ने उकसाया, प्रॉम्प्ट किया। प्रॉम्प्ट करना मतलब उकसाना, और उकसाते हुए क्या बोले कि दुल्हन के गले में वरमाला डालो। The bridegroom lifted the garland of yellow marigolds. तो वो जो वरमाला थी वो किससे बनी हुई थी? मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड होते हैं गेंदे, है ना, पीले रंग के गेंदे की फूल की फूलों की जो माला थी वो थी वरमाला। और क्या किया बिशंबरनाथ ने, वो वरमाला भोली को पहनाने के लिए उठाई। A woman slipped back the silken veil from the bride's face. और एक औरत ने भोली के चेहरे से उसका घूंघट थोड़ा सा हटा दिया। Bishambar took a quick glance. और बिशंबर ने क्या किया, क्या देखा उसने, एक झट से नजर डाली, किस पे? भोली के चेहरे पर। ग्लांस करना, क्विक ग्लांस मतलब एक झट से नजर डाली। The garland remained poised in his hand. और वो जो वरमाला थी वो वहीं पर हाथों में ही रुक गई बच्चों। उसने बिशंबर नाथ ने भोली के गले में वो डाली ही नहीं। पॉइज्ड होना, पॉइज्ड मतलब ठहर जाना, वो वहीं रुक गई। The bride slowly pulled down the veil over her face. Bholi ने या ब्राइड ने, दुल्हन ने वो जो उसका घूंघट था ना, वो धीरे से वापस नीचे सरका लिया। Have you seen her? Said Bishambar to the friend next to him. She has pock marks on his on her face. तो बिशंबर ने अपने दोस्त से क्या बोला, क्या तुमने उसको देखा है? उसके चेहरे पर तो चेचक के निशान हैं। So what? You are not young either. तो उसके दोस्त ने क्या समझाया, तो क्या हो गया, तुम भी तो जवान नहीं हो। Maybe, but if I am to marry her, her father must give me five thousand rupees. लेकिन बिशंबर नाथ ने क्या बोला कि हाँ बात सही है, लेकिन अगर वो भोली के पिता चाहते हैं कि मैं भोली से शादी करूं तो उन्हें मेरे को पाँच हजार रुपये देने होंगे। Ramlal went and placed his turban, his honor, at Bishambar's feet. Do not humiliate me so. Take two thousand rupees. Ramlal, Ramlal ने क्या किया, भोली के पिता ने उनकी जो पगड़ी थी, है ना, जो टर्बन, टर्बन यानी कि जो पगड़ी थी, जो कि किस चीज़ को प्रेजेंट करती है बच्चों, उनकी इज्जत को, उनके सम्मान को, ऑनर को, वो जाके बिशंबर के पैरों पे रख दी और क्या बोले कि इस तरीके से प्लीज़ आप मुझे अपमानित ना करें, ह्यूमिलेट ना करें, अपमानित ना करें, ये दो हज़ार रुपये आप रख लें।
No, five thousand or we go back, keep your daughter. लेकिन बिशंबर नाथ तो अभी भी अड़ा हुआ था। वो क्या बोला? नहीं, पूरे पाँच हजार, या तो पाँच हजार दो वरना अपनी बेटी को यहीं रख लो, हम चले जाएंगे। Be a little considerate please. If you go back I can never show my face in the village. आप थोड़ा सा तो हमारा ध्यान रखें, अगर आप इस तरीके से चले गए तो फिर मैं गांव में किसी को भी अपना चेहरा नहीं दिखा पाऊंगा। Then out with five thousand. तो बिशंबरनाथ बोले तो फिर पाँच हजार रुपये निकालो। Tears streaming down his face, Ramlal went in, opened the safe and counted out the notes. तो रामलाल जो थे भोली के पिता, उनके चेहरे से क्या हुए? आंसू बहने लगे। स्ट्रीमिंग डाउन मतलब बहने लगे, है ना, आंसू बहने लगे। और वो अंदर गए, उन्होंने तिजोरी से पाँच हजार रुपये निकाले। He placed the bundle at the bridegroom's feet. और उन्होंने वो जो गड्डी थी, वो जो बंडल था, नोटों की जो गड्डी थी ना, वो दूल्हे के पैरों पे यानी कि बिशंबरनाथ के पैरों पर रख दी। तो भाई अब क्या हो गया है बच्चों, बिशंबरनाथ ने तो पहले तो वो दहेज नहीं मांग रहा था, लेकिन भोली का चेहरा देखने के बाद जिसपे चेचक के निशान है, उसने क्या सोचा कि अब तो मुझे दहेज मिलना ही चाहिए। और दहेज कितना मांगा उसने? पाँच हजार रुपये। पर क्या कर सकते हैं, रामलाल ने वो पाँच हजार रुपये लाके रख दिए। On Bishambar's greedy face appeared a triumphant smile. तो क्या हुआ था, भोली के पिता ने पाँच हजार रुपये बिशंबर के पैरों में रख दिए थे, दे दिए थे भाई भोली के पिता ने पैसे। पर अब क्या था कि बिशंबर नाथ का चेहरा कैसा था, लालची सा था, ग्रीडी फेस मतलब लालची चेहरे पर अब कैसी थी, एक विजयी मुस्कान आ गई थी। ट्रायम्फेंट, ट्रायम्फेंट मतलब विजयी और मुस्कान यानी कि स्माइल, है ना। तो बिशंबर नाथ के चेहरे पर एक कैसी आ गई थी, एक विजयी मुस्कान आ गई थी। He had gambled and won. Give me the garland, he announced. तो क्या हुआ, उसने एक जुआ खेला था, गैम्बल्ड, है ना, उसने एक जुआ खेला था और वो जुए में जीत गया। अच्छा वो जुआ क्या था, या तो वो शादी कर लेता भोली से, कैसे कर लेता भाई, अगर वो पाँच हज़ार रुपये मिल जाते तो, और हो सकता है वो पाँच हज़ार रुपये नहीं भी मिलते तो उसकी शादी भोली से नहीं होती। पर इस जुए में वो जीत गया, उसकी शादी भी हो गई और उसको पाँच हज़ार रुपए भी मिल गए। Give me the garland, he announced. और उसने घोषणा की, अनाउंस किया क्या, कि मुझे वरमाला वापस दो। Once again the veil was slipped back from the bride's face, but this time the eyes were not downcast. एक बार फिर से दुल्हन के चेहरे से घूंघट हट गया था और इस बार दुल्हन की नजरें नीचे झुकी हुई नहीं थी।
The eyes were not downcast का मतलब क्या है? नजरें नीची झुकी हुई नहीं थी। She was looking up, वो ऊपर देख रही थी। Looking straight at her prospective husband, और किसे देख रही थी? अपने होने वाले पति को, भावी पति को। प्रोस्पेक्टिव हस्बैंड, प्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है? भावी। वो उसकी नज़रें एकदम ऊपर उठी हुई थी और वो किसे देख रही थी? अपने भावी पति को। And in her eyes there was neither anger nor hate, only cold contempt. और उस लड़की के चेहरे पर, यानी कि भोली के चेहरे पर क्या था? ना गुस्सा था ना ही नफरत थी, केवल तिरस्कार के भाव थे। कंटेम्प्ट यानी कि तिरस्कार। उसकी आंखों में अपने पति के लिए, होने वाले पति के लिए क्या था? तिरस्कार था। Bishambar raised the garland to place it round the bride's neck. Bishambar ने क्या किया? उसने फिर से वरमाला उठाई ताकि वो दुल्हन के गले में डाल सके। But before he could do so, लेकिन वो इससे पहले ऐसा कर पाता, Bholi's hand struck out like a streak of lightning. और भोली ने अब उसका हाथ इस तरीके से उठा जैसे कोई बिजली चमकी हो। स्ट्रीक ऑफ लाइटनिंग मतलब एक बिजली चमकी हो। And the garland was flung into the fire. और वो वरमाला छिटक कर उस हवन अग्नि में गिर गई। फ्लंग, फ्लंग इनटू मतलब छिटक कर गिर गई। She got up and threw away the veil. वो खड़ी हुई और उसने अपना घूंघट हटा दिया। पिताजी, said Bholi in a clear loud voice. तो भोली ने बिल्कुल साफ और तेज आवाज में क्या बोला? पिताजी। And her father, mother, sisters, brothers, relations and neighbors were startled to hear her speak without even the slightest stammer. तो बच्चों, भोली आज तक क्या करती थी? हकला के बोलती थी और बहुत ही ज़्यादा कम बोलती थी। लेकिन जिस तरीके से उसने अपने पिताजी को आवाज़ दी, वो सुनकर सभी आसपास वाले, भोली के माता पिता, भाई बहन, पड़ोसी सब कैसे हो गए थे? भौचक्के रह गए। स्टार्टल्ड यानी कि भौचक्के रह गए। और वो भौचक्के क्यों रह गए? क्योंकि वो पहली बार भोली को बिना किसी हकलाहट के सुन रहे थे। स्लाइटेस्ट स्टैमर, याद है ना ये बात? स्लाइटेस्ट स्टैमर, जरा भी बिना किसी हकलाहट के बोलना। पिताजी, take back your money, I am not going to marry this man. पिताजी अपने पैसे वापस ले लीजिए, मैं इस व्यक्ति से शादी नहीं करने वाली हूँ।
Ramlal was thunderstruck. जो रामलाल थे वो कैसे हो गए? हक्का बक्का रह गए। थंडरस्ट्रक हो जाना मतलब हक्का बक्का रह जाना। The guest began to whisper. और जो बाकी सब मेहमान आए थे ना, वो आपस में फुसफुसाने लगे। बच्चों लास्ट वीडियो में हमने फिर से ज-, मतलब जाना था ना विस्पर करना, विस्पर्ड कॉन्वर्सेशन शब्द आया था, तब क्या बताया था आपको? फुसफुसा के बातचीत करना। विस्पर का मतलब क्या होता है? फुसफुसाना। तो वही फुसफुसाहट यहाँ पे भी हो रही थी। जो मेहमान आए थे ना, वो आपस में फुसफुसाते हुए बातें कर रहे थे और क्या बोल रहे थे? So shameless, so ugly and so shameless. कितनी बेशरम है, शेमलेस है, बेशरम है, इतनी भद्दी है और इतनी ज़्यादा बेशरम। Bholi, are you crazy, shouted Ramlal. जो रामलाल थे भोली के पिता, उन्होंने चिल्ला के क्या बोला? भोली क्या तुम पागल हो गई हो? You want to disgrace your family, क्या तुम अपने परिवार का अपमान करना चाहती हो? डिसग्रेस, डिसग्रेस मतलब अपमान। Have you some regard for our इज्जत? और क्या बोल रहे हैं वो? वो ये बोल रहे हैं कि हमारी इज्जत के बारे में तो सोचो। For the sake of your इज्जत, said Bholi, I was willing to marry this lame old man. आपकी इज्जत के ही खातिर, भोली ने क्या बोला कि पिताजी आपकी इज्जत के ही खातिर मैं इस बूढ़े व्यक्ति से शादी करने को तैयार हो गई थी। But I will not have such a mean, लेकिन मैं ऐसे मतलबी, मीन मतलब मतलबी, ग्रीडी एंड कंटेम्प्टेबल, ग्रीडी होता है लालची और कंटेम्प्टिव और कंटेम्प्टेबल का मतलब क्या होता है? नीच, है ना। तो मैं ऐसे मतलबी, लालची और नीच डरपोक व्यक्ति को अपने पति के रूप में स्वीकार नहीं करूंगी। कावर्ड होना यानी कि कायर होना, एक ऐसा व्यक्ति जो कि कायर है, डरपोक है वो, है ना। तो उसने क्या कहा कि मैं ऐसे व्यक्ति को कभी अपना पति के रूप में स्वीकार नहीं करूंगी। तो भाई कहानी में आ चुका है एक मज़ेदार सा ट्विस्ट, है ना, एक नया सा मोड़ आ गया है कि भोली ने तो शादी करने से ही मना कर दिया है। क्यों? क्योंकि जो उसका होने वाला पति था वो कैसा था? लालची और नीच किस्म का पति, नीच किस्म का व्यक्ति था। अब कहानी के अंतिम भाग में क्या होगा भोली के साथ, ये जानने के लिए हम क्या करेंगे बच्चों, इस वीडियो का अगला पार्ट देखेंगे। तो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक समकालीन भारत एक से भारत आकार और स्थिति भाग पाँच छः, व कक्षा दस में अंग्रेजी विषय में भोली भाग पाँच छः सात आठ। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में हिंदी व्यवहारिक व्याकरण विषय में पत्र लेखन भाग एक व कक्षा दस में गणित विषय में बहुपद प्रश्नावली तीन दशमलव चार भाग नौ।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.